Good afternoon my dear friends शुभ मध्यान्ह। सब आप कैसे हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं संधि। संधि मतलब जोड़। जोड़ तो किसका जोड़? वर्णों का जोड़, जो उससे संधि बनती है, या शब्दों का जोड़। लेकिन शब्दों का जोड़ में वर्णों का जोड़ भी बहुत महत्व है। मतलब पहले शब्द का अंतिम वर्ण और दूसरे शब्द का पहला वर्ण, उन दोनों को मिलाकर जो जोड़ बनता है उससे हम संधि बनाते हैं। देखिए, संधि वर्णानां परस्परं विकृतिमत् संधानम संधि। दो वर्णों में निकटता के कारण उनके मेल से जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, हिम अधिक आलय। तो हिम में जो अ है वो और आलय में जो अ है वो आ, तो अ और आ मिलके बन गया आ। अभी उदाहरण देखिए, हम इधर अच्छी तरह से देख लेंगे। ही अधिक म, म व्यंजन म अधिक आ अधिक लय। तो हिम में जो जो है अ, वो हमने मिला के क्या हो गया था उधर अ, तो हम इधर अभी जोड़ रहे हैं ही अधिक मा अधिक लय, तो बन गया हिमालय। उपर्युक्त उदाहरण में निहित स्वर एवं आलय का आलय का आद्य स्वर, आलय का आद्य स्वर आ, ये दोनों मिलकर आ बन गए हैं, अर्थात इन दोनों में संधि हुई है। अभी हम आगे देखते हैं। संधि में तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो हम पहले स्वर संधि देख लेते हैं। स्वर संधि इन ब्रैकेट लिखा है अच संधि। तो अच का मतलब क्या है? आपने महेश्वरी सूत्राणी पढ़ा रहेगा। देखो, अ ई उन रुल रुक ए ओंग ए औच, तो उसमें जो है अ ई उन, तो न निकाल दो, रुल रुक का क निकाल दो, ए ओंग का ङ निकाल दो, आई औच इसको वो च निकाल दो, तो हो गया अ से च तक। मतलब इसका अर्थ क्या है? अ ई रू रूल रू ए ओ, ऐ, औ, ये जो स्वर है इनके जोड़ से जो बनता है उसको हम क्या कहते हैं? अब हम अकसवर्णे दीर्घः मतलब सवर्ण दीर्घ संधि देखेंगे। दो परस्पर समान स्वर चाहे ह्रस्व हो या दीर्घ, दोनों मिलकर हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं सवर्ण दीर्घ संधि। तो पहला अभी हम अकसवर्णे दीर्घः, इसका मतलब क्या है ये देख लेंगे। अकह मतलब अ से क तक, ओके, मतलब क्या है अ, ई, उ, ओके, और क्या आ गया अ, ई, उ, रु और रु, उसके सामने उसका ही समान वर्ण आ गया तो जो संधि बनती है वो सवर्ण दीर्घ संधि बन जाती है। जैसे कि उदाहरण देख लो, शश अधिक अंक, तो शश का जो अंतिम वर्ण है वो श है, उसमें अ मिला हुआ है, उसके सामने जो है अंक है, जो अंक का पहला वर्ण जो है वो अ, अम को हम डिवाइड करेंगे तो अ अधिक म हो जाएगा, म तो हो जाएगा अम, तो अ अधिक अ बन गया आ, तो हो गया शशांकः। ये अ, अ के सामने अगर अ आ गया तो बन गया आ। अभी देखो रत्न अधिक आकरः रत्नाकरः, महा अधिक आशयः महाशयः। अभी देखो ई के सामने ह्रस्व या दीर्घ कौन सा भी ई आने दो, या दीर्घ ई के सामने कौन सा भी मतलब ह्रस्व ई आने दो या दीर्घ, तो हो जाएगा दीर्घ ई। देखो अति अधिक इव, अति में जो त अधिक ई बन गया ती, तो अति में जो ई है वो ई और उसके सामने जो ई है वो, तो बन गया दीर्घ ई, तो हो गया अतीव। कवि अधिक ईशः कवीशः, मही अधिक इंद्रः महीन्द्रः, लक्ष्मी अधिक ईशः लक्ष्मीशः। उसके हिसाब से अगर ऊ के सामने दीर्घ ऊ या ह्रस्व ऊ भी आ गया तो वो दीर्घ ऊ में परिवर्तन होता है। जैसे कि मधु अधिक उत्सवः मधुत्सवः, मधु में जो मधु, धु का मतलब मधु शब्द में जो मधु का अंतिम वर्ण है वो धु है, तो उस वर्ण में किस किस का मिलाप हुआ है? ध अधिक उ, तो उ और उसके सामने जो उ है वो मिलके बन गया दीर्घ उ, तो बन गया मधुत्सवः। उसके हिसाब से लघु अधिक ऊर्मी बन गया लघुर्मिः। वधु अधिक ऊहनम बन गया वधूहनम। अगर रू के सामने दीर्घ रू या ह्रस्व रू, अगर दीर्घ रू के सामने भी कौन सा भी रू आ गया तो वो दीर्घ रू में परिवर्तन होता है। जैसे कि पितृ अधिक ऋणम, पितृ त्रु में त अधिक रू है इसलिए वो बन गया पितृ त्रु, त्रु अधिक ऋणम पितृणम। मातृ अधिक रुद्धि मातृद्धि। ऐसे हमने सवर्ण दीर्घ संधि के नियम देख लिए हैं। अभी आगे देखेंगे गुण संधि। गुण संधि का जो सूत्र है वो है आदगुणः। आदगुणः, आदगुणः का अर्थ क्या है? अ आ के सामने अगर ई उ रू रू आ गया तो उसका गुण हो जाता है, इसलिए उसके कहते हैं आदगुणः। गुण मतलब क्या है? गुण इंटू हो जाना। अभी देखिए, अ के सामने ई आ गया तो बन गया ए, अ के सामने उ आ गया तो बन गया ओ। ओके, वैसे ही अ के सामने रू आ गया तो बन गया त्र। ओके, और रू का हम देखेंगे कैसे होगा। अभी अर, अब गया अ के सामने रू आ गया तो बन गया अर। तो इसके हिसाब से वो जो रूल है उसको हम कहते हैं आदगुणः। इसका अर्थ क्या है? अ आ के सामने अगर ई उ रू रू इसमें कोई भी आ गया तो उसका गुण हो जाता है, मतलब अधिक बन जाता है और वो ए ओ अर में कन्वर्ट हो जाता है या परिवर्तन हो जाता है। उसमें हम अभी पहला देखेंगे। पहला ए, अ आ के पर ह्रस्व ई या दीर्घ ई रहे तो दोनों मिलकर ए हो जाते हैं, यानी अ आ अधिक ई अथवा दीर्घ ई is equal to ए। अभी उदाहरण जैसे कि देव अधिक इंद्रः, तो देव में जो व में जो अ है वो और उसके सामने जो ई है वो, देखो ब्रैकेट में लिखा हुआ है, देखिए अ अधिक ई बन गया ए, तो उसका अर्थ हो गया देवेंद्र। अभी नेक्स्ट देखिए, रमा अधिक ईशः रमेशः, तो आ ई बन गया ए। अभी रूल नंबर टू बी देखेंगे। अ आ के बाद अगर उ उ रहे तो दोनों मिलकर ओ हो जाते हैं। जैसे कि अर्थात अ आ के सामने उ उ आ गया तो हो जाएगा ओ। जैसे कि नील, नील, नील का ल, ल में अ मिला हुआ है और उसके सामने क्या है उ, तो हो गया नीलोत्पलम। अ अधिक उ बन गया ओ, नीलोत्पलम। महा अधिक उदयः महोदयः। महा अधिक उदयः महोदयः। अभी आगे देखिए, गंगा अधिक ऊर्मी गंगोर्मी। अभी नंबर सी रूल देखेंगे। अ आ के बाद रू रहे तो दोनों मिलकर अर हो जाते हैं। इसमें अपूर्व व्यंजन से मिल जाता है और र अगले वर्ण पर रेफ के रूप में प्रयुक्त होता है। जैसे कि महा अधिक ऋषि, तो महा में जो आ है वो और उसके सामने जो रू है वो रू, तो आ अधिक रू बन गया अर, तो उसके सामने जो शी है उसको रफार लग जाएगा और बन जाएगा महर्षि। देखो उधर उदाहरण दिया है, ह अ आ अधिक रू बन गया अर, तो कैसे किया, विच्छिन्न वर्ण किया, म अधिक ह अधिक अर अधिक शी, तो शी पर रेफ हो गया, ह से ह मिलकर स्वर युक्त हो गया, तो संधि पश्चात रूप हो गया महर्षि। तो ये सबको पता चल गया है उदाहरण, अर का उदाहरण। तो महर्षि की ही तरह देवर्षि ही वो भी हो सकता है। ओके, ठीक है, अभी हम आगे देखेंगे।
वृद्धि संधि। वृद्धि संधि का नियम मतलब सूत्र है वृद्धि रेची। तो इसका अर्थ क्या है? वर्ण का वृद्धि हो जाती है। जैसे कि अ ए के बाद ए आई रहे तो मिलकर आई एव ओ औ रहे तो दोनों मिलकर औ हो जाते हैं। जैसे देखिए, यानी अ आ, अ रहने दो या आ रहने दो, उसके सामने अगर ए अथवा आई आ गया तो भी उसका रूपांतर आई में हो जाता है। उसके हिसाब से अगर अ आ के सामने ओ औ आ गया तो भी उसका रूपांतर औ में हो जाता है। अभी उदाहरण देखिए, अद्य अधिक एव। अद्य में जो अ है उसके सामने ए आया है तो अ में ए मिलकर हो गया आई, तो हो गया अद्यैव। अद्यैव दो हिसाब से उन्होंने लिख, लिखा है तो वो देख लीजिए कैसे लिखा है। अद द का य, द व्यंजन में लिखा है और यही पूरा किया है, और वैसे न लिखते हुए आप द्यई को पूरा भी कर सकते हैं, मतलब द और य और आई को मिला के द्यई कर सकते हो, और वैसे भी आप लिख सकते हो। आगे देखिए, मत अधिक ऐक्य मतैक्य। अगर ए के सामने आई भी आ गया तो वो आई में बदल जाता है, तो मतैक्य। सदा अधिक एव, अभी आ के सामने सदा में जो दा में जो आ है उसके सामने ए आ गया तो बन गया आई, तो सदैव। जल, जल में जो अ है उसके सामने ओ आ गया तो बन गया जलौघः। सदा औत्सुक्यम, औत्सुक्यम मीन्स इंटरेस्टेड, तो औत्सुक्यम में जो औ है और सदा में जो आ है, आ और औ मिलके बन गया औक्यम, औत्सुक्यम, तो हो गया सदा औत्सुक्यम, सदौत्सुक्यम। देखिए उधर लिखा है आ अधिक औ बन गया औ। अपवाद कब कब अपवाद है वो भी देखिए कि कब अपवाद है। अभी अपवाद देख लो क्या है। धातु का एकार या ओकार परे हो तो उपसर्ग के अ आ का लोप हो जाता है। ए और ओ उपसर्ग में मेल हो जाता है।
जैसे प्र अधिक एजते प्रेजते, इसमें देखिए कि प्रेजते, हाँ means what I mean to say, प्र में जो अ है, हम्म, प्र में जो अ है उसका अ इधर लोप हो जाएगा, नहीं तो इधर क्या हो जाता था, प्रईजते हो जाता था, लेकिन ऐसे नहीं हो रहा है। प्र है क्या है, ये प्रीफिक्स है, मतलब उपसर्ग है, इसलिए उसका हो गया प्रेजते, ना के प्रईजते। उसके हिसाब से उप अधिक एशते उपेशते, ना के उपैशते। उपैशते क्यों नहीं होगा, क्योंकि उप में जो प, प में जो अ है उसका लोप हो जा रहा है, इसलिए प में ए जुड़ जा रहा है, इसलिए वो हो रहा है उपेशते। उसके हिसाब से और एक देखो, परा अधिक ओहति परोहति, तो परा में जो रा, रा है जो वो र बन जा रहा है और र में ओ आ गया तो हो गया रो, तो प्रहोहति। परंतु एध इण धातु के ए परे रहने पर ऐसा नहीं होता। जैसे कि अभी उसमें ही रूल्स में ही और एक रूल्स है कि अगर एध और इण ये धातु आ गए और उसके साथ अगर उपसर्ग हो तो उधर विरुद्धि संधि का नियम लागू होता है। जैसे कि उप अधिक एधते उपैधते हो जाता है और अव अधिक एति अवैति। ये आपको समझ में आ गया रहेगा, क्योंकि ऐसे ही difficult questions, twisting questions exam में आते हैं, ना कि इजी वाले। अभी हम यण संधि देख लेते हैं। यण संधि का नियम क्या है, इको यणची। इको यणचे में ही उसका अर्थ जुड़ा है। देखिए इको यणची, इको मतलब अर्थ क्या है, इक, इक मतलब ई से लेकर क तक। देखिए ई से लेकर क तक माहेश्वरी में सूत्राणि सूत्र में क्या क्या आते हैं, ई उ रु रू। तो ई उ रु रू में ह्रस्व भी है और दीर्घ भी है। तो ई उ रु रू के सामने वो स्वर छोड़ के भिन्न स्वर आ गए तो मतलब ई के सामने ई छोड़कर कौन सा भी भिन्न स्वर आ गया तो उसका प्रकार जो है यण में बदल जाता है। मतलब यण, यण का अर्थ क्या है, अभी यण का अर्थ देखो, यण, यण मतलब ह य वरट में य, य है तो उधर से देखो ह निकाल दो तो य व र और ट निकाल दो, ट क्योंकि वो सूत्र का प्रत्याहार का वो लास्ट वाला वर्ड है तो वर्ण है तो वो निकाल दो। लण, लण में से ले लो ल तो हो गया य व र ल। तो नियम क्या है, अच्छी तरह से समझ लेना, मैं एकदम अच्छी तरह से आपको समझा रही हूँ। यदि ई ई के बाद कोई भिन्न स्वर रहे तो जैसे कि ई ई का क्या हो जाएगा? य हो जाता है और य पूर्ण वर्ण से मिल जाता है। मतलब ई के सामने ई नहीं, ई के सामने ई आ गया तो वो हो जाएगा दीर्घ, सवर्ण दीर्घ संधि। ई ई को छोड़ के कोई स्वर आया।